हाँ रू फीक्स सैमसंग एफ फिफ्टी टू किप्स टर्निंग ओफ प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है सैमसंग के डिवाइस में इस प्रॉब्लम बताने वाला हूँ तो आप दोस्तों इस वीडियो को आँ तक देखेगा ठीक है जो भी सॉलुशन बताऊंगा उसको फोलो करना है एंड आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम है जो बार-बार स्वीच ओफ हो रहा है जो यह बार-बार यहाँ पर ओफ हो रहा है उसको आप फ वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका मुबाइल बार-बार स्वीच ओफ होते हैं हो सकते दोस्तों किसी सेटिंग के वज़ज़ से या फिर कोई एप्स के वज़ज़ से या फिर डिवाइस में प्रॉब्लम हो गया होगा ठीक है तो सबसे पहले अटोमेटेशन एंड रिस्टार्ट टाइमिंग जो है उसको भी आप बन कर दे और एडेप्टिफ पावर सेविंग को भी आप बन कर दे यानि की पावर सेवर आपको दोनों ही बन कर देना है ठीक है तो इससे दुस्तों आपको स्वीच ओफ या फिर टर्निंग ओफ का प् आप्लिकेशन जो की कोई बैट आप्लिकेशन हो सकते ठीक है अगर आपने कोई भी आन्नों वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है तो उन एप्स को भी डिलेट करें ठीक है तो सारे चीज़ यहां पर आपको फोलो करना है अगर आपके मोबाइल पर कभी सरे एप्स को बन करना है तो बेटरी एंड डिवाइस केर में जाए बेटरी पर क्लिक करें और यहां पर मिलेगा बेग्राउन यूजर्स लिमिट और उनको जो ही दोस्तों आप डिप स्लिपिंग मोट पर डाल दीजिए ठीक है डिप स्लिपिंग मोट पर डालने से क्या होगा बेग्रांड पर हमेशा ओफी रहेगा तो इस तरीके से बेग्रांड पर क्लोस कर देना है साथे साथ दोस्तों आपकाइस अपर अपडेट है वह चैक करें ठीक है आपका डिवाइस सोफफ़ेर अप्डेट होना चाहिए device सफ़वेर अपडेट रहेगा तो इस तरीके का प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा इस तरीके का प्रॉब्लेम अपकी डिवाइस में नहीं होगा दुबारा से तो यह सारे सॉलूशन दोस्तों आप यहाँ पर फोल्व आप कर सकते हैं बाई एनी चांस उसों मान लेज़े अपने सारे सॉलूशन किया फिर भी प्रॉब्लेम हो रहा है तो जैनरल मेनेच मेंट सेलेक कीजिए स्क्रॉλ डान करके इसेट पर जाएए आप Olympics करके आप यहां पर रेसों पर ने जैसे ही factory reset होगा आपका problem भी solve हो जाएगा ठीक है अगर mobile बार बार switch off होते हैं तो यही सारे reasons है और यही solutions आप follow भी कर सकते हैं ठीक है और दोस्तों कई बार क्या होते बेटरी connection loose होने के वज़ा से भी यह problem आते हैं device में तो अगर बेटरी connection बागरा loose है तो आपको किसी technician के मदद ही लेना होगा या फिर कुछ service ने दर पर जाकि आप fix कर सकते हैं आज के लिए वस इतना ही दोस्तों अमीड करते आपको वीडियो पस्तेने होगा thanks for watching